जय हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। अभी मैंने कहा था कि जो भी आपके सवाल हो बताइए और मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो उसी सीरीज में एक व्यक्ति ने सवाल पूछा कि सर चुनाव जीतने में कितना पैसा खर्च होता है, कितना पैसा लगाना पड़ता है। मुझे लगा इस पर बात करनी चाहिए। ये ऐसा टॉपिक है, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होगा कि मैं कोई चुनाव लड़ने जा रहा हूं, आखिर उसमें कितना पैसा लगने वाला है, मेरे पास कितना पैसा होना चाहिए, कितना पैसा खर्च होने वाला है। साथियों, चुनाव लड़ने के लिए तो ज्यादा पैसा नहीं चाहिए होता, लेकिन यदि आप चुनाव जीतने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं तो भारत की राजनीति वर्तमान में ऐसी हो गई है कि बहुत पैसा लगने वाला है। और आप खर्च करें ना करें, आप ज्यादा पैसा लगाएं ना लगाएं, आपका विरोधी तो पैसा लगाएगा, पैसा खर्च करेगा ही। और किसी भी चुनाव में अगर चुनाव जीतना है तो विरोधी पर बहुत कुछ निर्भर करता है। अगर आपके सामने विरोधी ऐसा है जो हजार करोड़ की संपत्ति इसने व्हाइट में दिखाई है, जो बहुत ज्यादा खर्चीला है, बहुत ज्यादा खर्चा करने वाला है, किसी बड़ी पार्टी का नेता है, बड़ा नेता है, कोई बड़ा चेहरा है, तो वहां पर आपको ज्यादा साम दाम दंड भेद करना पड़ेगा, ज्यादा खर्चे करने पड़ेंगे, ज्यादा प्रचार प्रसार करना पड़ेगा, रणनीति वैसी बनानी पड़ेगी, वहां खर्चा ज्यादा होगा। मान लीजिए कोई छोटा चुनाव है, अब चुनाव आप लड़ रहे हैं पार्षद का, तो उसमें करोड़ों रुपए खर्च नहीं होते, वैसे उसमें भी कई लोग कर देते हैं, वो अलग बात है, लेकिन जनरली नहीं होती। मोटे मोटे तौर पर जो इलेक्शन कमीशन ने लिमिट दी हुई है चुनाव की, आप जब भी कोई चुनाव लड़ने जाएं सबसे पहले पता करें कि उस चुनाव में इलेक्शन कमीशन की लिमिट क्या है, और जो भी लिमिट इलेक्शन कमीशन ने दी उसके पीछे एक जीरो लगा लेना। सीधा सिंपल फॉर्मूला है। अगर आपको ये जानना है किसी भी चुनाव में कितना पैसा खर्च होता ही होता है या खर्च करना ही पड़ेगा, अगर हमें फाइट में आना है, हमें चुनाव जीतना है, तो जितनी चुनाव की लिमिट होगी उसमें एक जीरो लगा लेना। कई जगह के लिए सही नहीं होगा, यानी कि एक जीरो कम अमाउंट होगा, इससे ज्यादा लगेगा। जैसे ग्राम प्रधान के इलेक्शन में अगर मान लीजिए बीस हजार की लिमिट है तो वहां पर दो लाख रुपए से काम नहीं होता है, वहां लोग दो जीरो लगाते हैं, बीस बीस लाख रुपए भी खर्च कर देते हैं। लेकिन मोटा मोटा तौर पर खासकर से लोकसभा के चुनाव की बात करें, विधानसभा के चुनाव की बात करें, मेयर के चुनाव की बात करें, पार्षद के चुनाव की बात करें, जो चुनाव आयोग की लिमिट होगी उससे एक जीरो ज्यादा यानी टेन टाइम ज्यादा खर्चा होगा अगर वाकई आपको फाइट में आना है, वाकई चुनाव जीतना है। अब जो सवाल है कि अपनी जेब का कितना पैसा खर्च होगा, आपके पास कितना पैसा होना चाहिए, वो मैटर नहीं करता। पैसा चाहिए, पैसे को ये फर्क नहीं पड़ता कि पैसा आपकी जेब से आया, आपके भाई की जेब से आया, आपके रिश्तेदार की जेब से आया, पैसा चाहिए। या तो आप अपनी जेब का सारा पैसा लगा दें या सारा पैसा दूसरे का लगा दें, फर्क नहीं पड़ने वाला। कुछ लोग कहते हैं कि अपनी जेब का कुछ तो लगाना पड़ेगा। मैं ऐसे नेताओं को जानता हूं और आप भी जानते होंगे जिन्होंने अपने नॉमिनेशन की फीस भी खुद नहीं दी है, उनके पास पैसे थे ही नहीं। लोगों ने दाव खेला, गाड़ियों का, बाकी खर्चा, रैली का, पदयात्रा, सब खर्चा दूसरों ने किया क्योंकि उनके पास पैसे थे ही नहीं। आप भी अगर आपको लग रहा है कि पैसे अपनी जेब से लगाने जरूरी है तो इस दिमाग, इस विचार को दिमाग से निकालिए, पैसा लगाना जरूरी है।
मैं ये नहीं कह सकता कि बिना पैसे के चुनाव जीत लिया जाएगा, बिना पैसे के वर्तमान राजनीति में आप सफल हो सकते हैं, लेकिन मैं ये कह सकता हूं बिना अपनी जेब का पैसा लगाए आप पूरी तरह से सफल हो सकते हैं, आप चुनाव जीत सकते हैं, आप चुनाव लड़ सकते हैं। और जिस चुनाव को भी आप लड़ने जा रहे हैं उस स्तर के चुनाव में देखिए आपका विरोधी कौन है, वो कितना पैसा खर्च करने वाला है, चुनाव आयोग की लिमिट कितनी है, उस चुनाव की लिमिट के हिसाब से आपके पास संसाधन कितने हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पैसा तो खर्च नहीं करते हैं लेकिन आपको संसाधन दे देते हैं। और मैं भी अक्सर लोगों से पूछता हूं, आपको पैसा चाहिए चुनाव लड़ने के लिए, क्यों भाई पैसा क्यों चाहिए? वो कहते हैं पैसे सामान लेना है, पैम्फलेट आएंगे, बैनर आएंगे, होर्डिंग्स आएंगे, गाड़ियां चलेंगी, पेट्रोल लगेगा, लोग आएंगे, खाना होगा, बाकी चीजें होंगी। तो मैं उनको बोलता हूं अगर ये सारी चीजें आ जाए तो? कहते फिर पैसे की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें पैसा कहां चाहिए? पैसा चुनाव के लिए तो चाहिए। चुनाव में जो काम लगते हैं, जो चीजें लगती हैं, अगर वो सारे संसाधन आपके पास हैं या कोई आपको मुहैया कराने को तैयार है तो आपको कोई पैसा खर्च करने की जरूरत ही नहीं है। केवल नॉमिनेशन का पैसा खर्च कर दीजिएगा, क्योंकि वहां तो कोई और संसाधन लगेगा नहीं, वहां तो पैसा चाहिए होगा। बाकी सारे संसाधन अगर आपके पास हैं तो चुनाव में पैसे की जरूरत नहीं है। और यही यही कारण है पार्टी के उम्मीदवार बहुत कम पैसे या पैसा ना खर्च के भी जीत जाते हैं। पार्टी के पास सारे संसाधन है, बूथ पर कार्यकर्ता बिठाने हैं पार्टी के पास है, आपको प्रचार करना है पार्टी का सामग्री है, आपको चुनाव चिन्ह चाहिए पार्टी का ऑलरेडी है, आपको होर्डिंग बैनर पोस्टर लगवाने हैं सब पार्टी के हैं, लगाने वाले भी पार्टी के, सामान भी पार्टी का, सारा काम करने वाले पार्टी के, पदयात्रा में रैली में जाने वाले लोग पार्टी के, गाड़ियां पार्टी की, पेट्रोल पार्टी का, सब चीज पार्टी की। तो फिर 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 क्या जरूरत पड़ी है? क्योंकि हमें पैसा किस लिए चाहिए? हमें पैसा तो उन्हीं कामों के लिए चाहिए जो चुनाव के काम हैं, उन्हीं संसाधनों के लिए चाहिए जो चुनाव में संसाधन चाहिए होते हैं। यदि उन संसाधनों के लिए आपके पास सफिशिएंट संसाधन हो या ऐसे लोग हो जो वो दाव खेलने के लिए तैयार हैं, तो आपको अपनी जेब का पैसा लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी वर्तमान राजनीति में बिना पैसे के आप चुनाव नहीं जीत सकते। और कितना पैसा लगेगा मैंने आपको बता दिया। जो भी चुनाव आयोग की लिमिट होगी जिस चुनाव को आप लड़ने जा रहे हैं उसको इंटू टेन कर लीजिएगा, ये मिनिमम एक्सपेंस करना पड़ेगा अगर आपको फाइट में आना है, अगर आपको चुनाव जीतना है, और अगर आपको केवल चुनाव लड़ना है तो ज्यादा पैसे की जरूरत नहीं होती।